Hello and welcome to Sgr Education. Sgr Education में आपका स्वागत है। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, that is constructivist classroom versus a traditional classroom. Teaching aptitude का टॉपिक है ये आपका। काफ़ी बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक constructivist Classroom और एक ट्रेडिशनल क्लासरूम में क्या फ़र्क है। अगर आप 9 बजे की क्लास करना चाहते हैं, जो 9 बजे की क्लास हमेशा unacademy पे होती है, ये एक फ्री क्लास होती है, इसको ज़रूर करा करिए। इसमें हम पेपर 1 के क्वेश्चंस करते हैं and also at the same time अगर आपसे कोई भी कोड मांगा जाता है तो आप इस कोड को लगाइए, चाहे आप प्लस Subscription खरीदना चाहते हो unacademy का या फिर अगर आप फ्री क्लास में भी एनरोल करना चाहते हो। अभी हमने teaching aptitude का पूरा का पूरा जो जून 2019 का सेट्स थे सारे के सारे, इसमें 48 क्वेश्चंस थे, ये पूरे किए फ्री क्लासेस में। और आज से जो है रिसर्च शुरू होगा और उसके अंदर भी हम जून 2019 के सेट्स करने वाले हैं। ये सभी लिंक आपको टेलीग्राम में मिल जाएंगे क्लासेस के, unacademy के, और आप वहाँ पर रिकॉर्डेड सेशन देख के भी क्लास कर सकते हो। देखिए, बात करते हैं फर्स्ट डिफरेंस से। एक ट्रेडिशनल क्लासरूम, देखिए जहाँ भी वर्ड ट्रेडिशनल लगता है ना, तो जो हमारे टाइम पे क्लासरूम हुआ करते थे, जहाँ पर हम ये देखते थे कि एक टीचर है जो कि most of the time teacher oriented जो है या टीचर सेंटर्ड शिक्षा चल रही है। लेकिन एक constructivist जो है अप्रोच क्या कहती है कि एक बच्चा कभी भी ना किसी चीज़ को पैसिवली नहीं सुनता, वो उसको सुनता है, लाइफ में यूज़ करता है, अपने एक्सपीरियंसेस के साथ जोड़ता है, और ये एक स्टूडेंट सेंट्रिक अप्रोच बन जाती है जहाँ पर वो खुद से किसी चीज़ को धीरे-धीरे अपनी नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करता है। अब वहाँ पर ये बात आती है कि देखिए करिकुलम जो है वो हमेशा पार्ट ऑफ द होल के रूप में एम्फेसाइज करते हुए बेसिक स्किल्स को शुरू होता है। अगर हम बात करते हैं ट्रेडिशनल क्लासरूम्स की, वहीं पे अगर आप देखोगे constructivist Classroom है तो उसके अंदर आप देखेंगे एम्फेसाइज किया जाता है बड़े कॉन्सेप्ट्स को, जहाँ पर आप जो है पूरे होल के साथ आप शुरू करते हो और फिर उसको हिस्सों में धीरे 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 बांट के पढ़ते हो। तो जो हमारी बेसिक शिक्षा होती थी वो इसी तरीके से तो होती थी कि जहाँ पर आपको एक एक छोटा छोटा पार्ट पढ़ाया जाएगा, फिर उसके बाद टू द होल लेके जाया जाएगा और बेसिक स्किल्स पे फोकस होगा। लेकिन एक constructivist Classroom फोकस करता है बिग कॉन्सेप्ट्स पे और उसके साथ उसको आपकी लाइफ रिलेटेड एस्पेक्ट के साथ जोड़ के फिर उसको शॉर्ट शॉर्ट पार्ट्स के अंदर जो है आप एनालाइज कर पाते हो। यहाँ पर स्ट्रिक्ट एडहेरेंस होता था कि सिर्फ और सिर्फ जो है जो फिक्स करिकुलम है उसी को वैल्यू किया जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो परसू किया जाता है वो स्टूडेंट के सवाल या स्टूडेंट के इंटरेस्ट को ज़्यादा वैल्यू किया जाता है एक constructivist Classroom में। मटीरियल यहाँ पर सिर्फ आप देखते थे कि टेक्स्ट बुक या हमारे टाइम पे सिर्फ वर्क बुक्स हुआ करती थी, लेकिन उसी तरफ constructivist Classroom में देखा जाए आज के ज़माने में तो आप प्राइमरी सोर्सेज और मैनिपुलेटिव मटीरियल्स को भी जगह देते हो, जहाँ पर आप फ्लेक्सिबल रखते हो अप्रोच को, रिजिड नहीं रखते हो, और क्योंकि जो स्टूडेंट का इंटरेस्ट है कभी-कभी वो वेरी भी कर सकता है। तो यहाँ पर ज़्यादा ध्यान इस बात पर रखा जाता है कि शिक्षा स्टूडेंट सेंट्रिक है। हमारे टाइम पे अगर देखा जाए तो टेक्स्ट बुक्स हो गया, करिकुलम हो गया, काफ़ी एक रिजिड किस्म की जो है वो एजुकेशन थी। लर्निंग सिर्फ रिपीटेशन पे बेस्ड थी कि जैसे हम पहाड़े याद करते हैं, ए बी सी डी याद करते हैं या कोई फार्मूला याद करते हैं तो रिपीटेशन के बेसिस पे करते हैं, जहाँ हमें रेसिटेट करना होता है किसी चीज़ को, क्रैमिंग करनी होती है। जबकि यहाँ आप देखेंगे तो लर्निंग इंटरेक्टिव है, एट द सेम टाइम आप बिल्ड करते हो जो स्टूडेंट ऑलरेडी जानता है, उसकी प्रीवियस नॉलेज के साथ बिल्ड करते हो। यहाँ टीचर डिसेमिनेट करता था एक तरीके से सिर्फ इन्फॉर्मेशन, और स्टूडेंट सिर्फ पैसिवली उसको सुनता था, रिसेप्टेंट होता था। लेकिन यहाँ टीचर जो है वो स्टूडेंट से बात करेगा, इंटरेक्टिव वे में क्लासेस लेगा, डायलॉग होगा एक, और स्टूडेंट की हेल्प करेगा कंस्ट्रक्ट करने के लिए उनकी अपनी नॉलेज। टीचर का रोल यहाँ पर कंप्लीटली इंटरेक्टिव होने वाला है, जो कि नेगोशिएशन में रूटेड है। मतलब कि आप बहस कर सकते हैं, आप कोई बात के ऊपर डिस्कशन कर सकते हैं, आप आपसी बातचीत के थ्रू किसी टॉपिक को पढ़ सकते हैं, सजेस्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है वो अथॉरिटी है सिर्फ, और टीचर का रोल जो है वो डायरेक्टिव किस्म का रोल हुआ करता था, जो सिर्फ इन्फॉर्मेशन देने के लिए आते हैं और स्टूडेंट जो है वो पैसिवली उसको सुनते थे। यहाँ असेसमेंट होती थी कि भाई आप टेस्ट के थ्रू कितने करेक्ट आंसर्स दे रहे हैं इसके बेसिस पे, लेकिन यहाँ असेसमेंट के बड़े सारे तरीके हैं कि आपको ऑब्जर्व किया जाता है, पॉइंट ऑफ व्यू आपका देखा जाता है कि किन चीज़ों के लिए आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, आपका काम देखा जाता है, आपकी प्रोसेस को ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंस दी जाती है प्रोडक्ट के मुकाबले। तो एंड चीज़ पे ज़्यादा जोर नहीं है, रिजल्ट पे, प्रोसेस पे ज़्यादा जोर है। नॉलेज जो है वो एक इनर्ट के तौर पे देखी जाती थी, यहाँ नॉलेज डायनामिक तौर पे देखी जाती है कि भाई नॉलेज बदलती रहती है, एवर सो चेंजिंग है। लेकिन वहाँ नॉलेज को सिर्फ फैक्ट इन्फॉर्मेशन माना जाता था कि भाई जिसको नॉलेज है इसका मतलब कि उसको सारे फैक्ट इन्फॉर्मेशन पता है, इसका मतलब होता है कि इनर्ट के तौर पर देखा जाना। स्टूडेंट जो है वो प्राइमरीली अकेले ही काम करता था, लेकिन यहाँ स्टूडेंट्स ग्रुप में काम करते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टूडेंट्स जो हैं वो मिलके उनको प्रोजेक्ट वर्क मिलेगा, इकट्ठे काम करने को मिलेगा। तो ये था एक बेसिक डिफरेंस जो कि बहुत कम समय में हमने टॉपिक पूरा कर लिया। Please subscribe to the channel and also hit the bell icon ताकि आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहें और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Please share the video in your groups. साथ ही साथ जो लॉजिकल रीजनिंग का और इंडियन लॉजिक का फुल कोर्स यहाँ पर अवेलेबल है प्लेलिस्ट में, उसको अच्छे से कर लीजिए। अपनी सेहत का ध्यान रखिए। शुक्रिया।